नमस्कार दोस्तों, Technicalmasti चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेके आया हूं ओप्पो और Realme Narzo company के दो 5G smartphone, जिसमें पहला स्मार्टफोन हमारे पास है Oppo A series का A3 Pro 5G और दूसरा Realme Narzo 70 series का 70 Pro। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक खुशखबरी देता हूं दोस्तों। ये जो narzo 70 pro है, कुछ दिन पहले आपने देखा होगा चार हजार रुपये का Discount मिल रहा था, लेकिन अभी अभी मैंने चेक किया, फिर से आपको चार हजार रुपये का Discount मिलने लग गया है। अगर आपको परचेज करना हो तो Amazon पर चेक कर सकते हैं, वहां पर आपको दिख जाएगा चार हजार रुपये का कूपन, उसको आप करेंगे अप्लाई और इसके बाद आपको ये स्मार्टफोन बहुत सस्ता मिल जाएगा। चाहे तो आप मोबाइल से करो या डेस्कटॉप पर, आप यहाँ पर देख ही रहे होंगे। आते हैं टॉपिक पर, तो ये दोनों स्मार्टफोन हमारे पास हैं eight G B one twenty eight G B variant. Price की बात कर लेते हैं तो Oppo A3 Pro 5G आपको मिल रहा है सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का, और कल तक ये 70 Pro भी इसी प्राइस रेंज में मिल रहा था सत्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये। वैसे नॉर्मली ये उन्नीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये का था, लेकिन अभी आपको ये स्मार्टफोन मात्र पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये का मिलेगा। तो एक बहुत ही बड़ा Discount इसके साथ मिल रहा है। बॉक्स पैकिंग को देखें तो अलग अलग कलर के ये बॉक्स आते हैं, लेकिन मोबाइल का डिजाइन कहीं नहीं दिखाते हैं। narzo 70 pro के बैक साइड में लिखे हैं कुछ हाईलाइट फीचर्स, और ओप्पो ने तो इस साइड लिखे हुए हैं सारे के सारे हाईलाइट फीचर्स। तो चलिए दोस्तों, अब हम फटाफट से इन दोनों बॉक्स को करते हैं ओपन। आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। शुरुआत Oppo A3 Pro 5G से करते हैं। सबसे ऊपर स्मार्टफोन रखा हुआ है एक ट्रे में, जिसे रखते हैं हम फिलहाल साइड में, और अंदर हमें नजर आता है एक फ्लेक्सिबल कवर। दोस्तों इस कवर को दिखाते हैं आपको, तो कुछ डिफरेंट कवर दिया गया है दोस्तों, जिस पर ये लाइनें काफी चमक रही है दोस्तों, तो यूनिक सा लग रहा है। ये मोबाइल को मजबूती देगा, यानी कि गिरेगा मोबाइल तो टूटने का डर कम बना रहेगा। साइड में ये मैट फिनिशिंग के साथ आपको बॉर्डर दिख रहे होंगे। इसके बाद quick start guide, user manual, charger adapter देखिए काफी बड़े साइज का, काफी हैवी चार्जर अडेप्टर है, लेकिन है ये 45 वोट का ही सुपर वोक चार्जर अडेप्टर, जो कि मोबाइल को आधे घंटे में 50% चार्ज करेगा। USB cable type A to type C मिलती है, लेंथ और क्वालिटी एवरेज ही दी गई है, ज्यादा कोई खास नहीं लगी मुझे इसकी केबल की। आते हैं narzo 70 pro पर। सबसे ऊपर एक मिनी बॉक्स जिस पर एक बार कोड नजर आ रहा है दोस्तों। इस बार कोड को अगर आप स्कैन करोगे तो नार्जो क्लब को ज्वाइन कर लोगे, छह मंथ की वारंटी आपकी बढ़ जाएगी, तो ये बढ़िया ऑफर है। इसके अंदर देखते हैं तो यहाँ भी आपको मिल जाता है एक फ्लेक्सिबल ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन का काफी soft TPU case, safety guide, user manual दिए गए हैं। इसके बाद नजर आता है स्मार्टफोन, इसे साइड रख के यहाँ भी देखते हैं तो देखिए दोस्तों, ये कितने बड़े साइज का चार्जर अडेप्टर है और ये देखिए इसका वोट देखिए कितने वोट का है, ये 67 वोट का। ये आधे घंटे में 50% करेगा तो ये 19 मिनट में ही कर देगा दोस्तों फोन को 50%। तो काफी बढ़िया काम किया है नार्जो ने कि सड़सठ वोट का चार्जर अडेप्टर दे दिया है। केबल मैं इसलिए कह रहा था दोस्तों, आपने सोचा होगा केबल एवरेज क्यों बोल रहा है। इन दोनों केबल की क्वालिटी को देखिए, ये कितनी मोटी केबल है दोस्तों और ये कितनी पतली केबल है। तो और ये है दोनों स्मार्टफोन जिनका फ्रंट साइड का लुक कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। दोनों स्मार्टफोन की पावर मैंने एक साथ ऑन कर रखी है दोस्तों, देखते हैं कौन सा स्मार्टफोन जल्दी ऑन होता है। पंच होल डिस्प्ले आपको दोनों पर मिलेगी, प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड लगे हुए हैं। इन हैंड फील ज्यादा कंफर्टेबल यहाँ पर नार्जो लगता है दोस्तों, और नार्जो ही जल्दी ऑन हुआ जबकि ओप्पो अब जाके ऑन हुआ है दोस्तों। मोबाइल ऑन होते ही सबसे पहली नजर आपकी एज और बेजल्स पर जाएगी। तो नार्जो में कितने कम बेजल्स हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, ऊपर और कॉर्नर से तो पतले हैं, नीचे थोड़े से ज्यादा रखे गए हैं, जबकि ये ओप्पो जो स्मार्टफोन है इसमें काफी बड़े बेजल्स आपको नीचे की साइड देखने को मिलते हैं। थोड़े कम किए जाते हैं तो फोन का लुक और बढ़िया लगता है। बैक पैनल दिखाते हैं पहले दोनों स्मार्टफोन के, तो फ्लैट बैक पैनल है दोस्तों, लेकिन काफी बड़ा अंतर है। ग्लास बॉडी मिल रही है narzo 70 pro में और यहाँ प्लास्टिक बॉडी लगेगा आपको कि ग्लास बॉडी है, लेकिन मिलती है प्लास्टिक बॉडी। लाइट का रिफ्लेक्शन काफी कमाल का दोनों स्मार्टफोन के बैक पैनल में देखने को मिलता है। डुअल टोन फिनिशिंग के साथ आता है 70 प्रो, जहां आपको ऊपर अलग फिनिशिंग, नीचे मैट टाइप की फिनिशिंग दी गई है। ओप्पो और नार्जो की ब्रांडिंग की गई है। कैमरा मॉड्यूल जो है वो पर्सनली मुझे ओप्पो का ज्यादा बढ़िया लगा दोस्तों। क्या बढ़िया फ्रेम आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, करीब से भी एक बार दिखाते हैं तो ये देखिए दोस्तों, जबकि यहाँ पर एक बड़ा सा सर्कल यहाँ पर नजर आ रहा है जो कि काफी ज्यादा उठा हुआ है। कवर हमेशा लगा के रखना दोस्तों, नहीं तो स्क्रैचेस आ सकते हैं इनके लेंस पर। तो कैमरा की बात की जाए तो ओप्पो डुअल कैमरा के साथ आता है, जहां मेन प्राइमरी कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, 2 मेगापिक्सल का depth sensor camera with LED flash light. वहीं पर narzo 70 pro आपको मेन प्राइमरी कैमरा 50 मेगापिक्सल का दे रहा है, प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा और 2 मेगापिक्सल का micro sensor camera with LED flash light दिया गया है। फ्रंट के कैमरा में भी काफी बड़ा अंतर है। ओप्पो आपको ओनली 8 मेगापिक्सल का कैमरा को चिपका के साइड हो गया, जबकि Realme Narzo 70 Pro में आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। दोनों स्मार्टफोन के चारों कॉर्नर राउंड शेप में और साइड फ्रेम बिल्कुल फ्लैट चमचमाते नजर आएंगे, लेकिन जितनी इनकी चमक लग रही है दोस्तों उतनी ही जल्दी ये फिंगरप्रिंट पकड़ रहे हैं दोस्तों, काफी गंदे हो जा रहे हैं बहुत जल्दी, तो कवर लगा के रखना आप। राइट साइड में मिलेगी पावर ऑन की और ओप्पो का फिंगरप्रिंट सेंसर यहीं पर, जबकि नार्जो का इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलेगा आपको। वॉल्यूम रॉकर्स यहाँ पर दिए गए हैं। ऊपर की साइड ओप्पो आपको कुछ नहीं देने वाला, नार्जो आपको बहुत कुछ दे रहा है दोस्तों। सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसिलेशन के लिए डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट मिल जाता है, 3.5 mm का ऑडियो जैक मिल जाता है। लेफ्ट साइड में ओप्पो की है सिम ट्रे और नीचे की साइड है रियलमी की सिम ट्रे। इसके अलावा 3.5 mm का ऑडियो जैक ओप्पो का नीचे की साइड है, बाकी दोनों के प्राइमरी माइक, चार्जिंग जैक और स्पीकर नजर आ रहे हैं। अब दोनों स्मार्टफोन को तो हमने ऑलरेडी ऑन करके रखा हुआ है, इनकी जो ब्राइटनेस है इसे भी 100% कर लेते हैं। ओहो, यहाँ लाइट रिफ्लेक्शन हो गया।
तो ये देखिए दोस्तों, जो ब्राइटनेस है वो ओप्पो की भी काफी ज्यादा है, कलरफुल डिस्प्ले आपको मिल जाती है, लेकिन यहाँ ओनली 1000 निट्स की ब्राइटनेस, जबकि narzo 70 pro में 2000 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिलती है। तो आउटडोर यूज करने में काफी इजी रहेगा ये narzo 70 pro। इसके अलावा दोनों स्मार्टफोन का जो यूजर इंटरफेस है बिल्कुल सेम, स्क्रॉल अप करते ही सारे एप्लीकेशन यहाँ पर आपको नजर आएंगे। narzo 70 pro ने खुद को काफी क्लीन रखने की कोशिश की है, ज्यादा कोई फालतू प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन या ब्लोटवेयर एप्लीकेशन, अनवांटेड गेम नजर नहीं आएंगे आपको नार्जो में। जबकि जो ये हमारे पास ओप्पो है दोस्तों, काफी सारा कमीशन बन गया होगा इसका, ये फालतू के प्री इंस्टॉल अनवांटेड गेम को इंस्टॉल करके। प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी है दोस्तों, तो इनको चाहो आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं, करना भी चाहिए दोस्तों, नहीं तो ये सारे के सारे एप्लीकेशन जो है ऑलरेडी सारी परमिशन लेके बैठी हुई हैं, बैकग्राउंड में खुद रन करती हैं और नोटिफिकेशन भेज को आपको तंग करती है। इसके अलावा टच तो दोनों का काफी स्मूथ और फास्ट मिल जाएगा, क्योंकि दोनों ही स्मार्टफोन 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आ रहे हैं। और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले साइज की। उससे पहले आपको एक बार हाइट दिखा देते हैं दोनों स्मार्टफोन की। तो ओप्पो की जो हाइट है 165.8 मिलीमीटर की है और 162.95 मिलीमीटर की हाइट है narzo 70 pro की। फिर भी दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की जो डिस्प्ले है उसका साइज बिल्कुल सेम टू सेम है। ये अंतर होता है एज बेजल्स को कम करने का, बराबर की डिस्प्ले हो गई ना, जबकि ये हाइट में छोटा है। तो ओप्पो में आपको 6.67 इंच की HD plus IPS LCD, वहीं पर narzo 70 pro 10 कदम आगे दोस्तों 6.67 इंच की मिल रही है। इसमें full HD plus AMOLED display. सीखो ओप्पो कंपनी Realme Narzo से कुछ। एस्पेक्ट रेशो है दोनों का twenty to nine, screen resolution seven twenty into sixteen zero four pixel और ten eighty into two thousand four hundred pixel, pixel density two sixty four P P I और 395 PPI की। 7.7 इंच की थिकनेस मिलती है दोस्तों A3 Pro में और 7.97 मिलीमीटर की थिकनेस मिलती है narzo 70 Pro में। 195 ग्राम का है दोस्तों narzo 70 Pro और 186 ग्राम का है दोस्तों Oppo A3 Pro। यहाँ पर ओप्पो में आपको थोड़ी सी बैटरी ज़्यादा मिल जाती है 5100 mAh की, जबकि 5000 mAh की बैटरी के साथ 70 Pro आता है। IP54 की रेटिंग मिली हुई है दोनों स्मार्टफोन को और डस्ट प्रूफ है दोनों स्मार्टफोन, तो हल्के फुल्के पानी के छींटे जो है मोबाइल का कुछ नहीं बिगाड़ने वाले। और अब नजर डालते हैं दोनों स्मार्टफोन की सेटिंग पर। सेटिंग को हम करते हैं एक साथ ओपन। अंदर जो सेटिंग का इंटरफेस है वो बिल्कुल एक जैसा मिलेगा आपको दोनों स्मार्टफोन का। हमें जाना है अबाउट फोन सेक्शन में, जहां फोन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिलेगी। कलर ओएस वर्जन 14.0 दिया गया है दोस्तों ओप्पो में, और नार्जो में Realme UI version 5.0 का मिलता है। इसके अलावा डिवाइस नेम, मॉडल नेम को यहाँ पर मेंशन किया गया है। वन ट्वेंटी एट जीबी के स्टोरेज के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन, और दोनों स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है उसमें काफी बड़ा अंतर है दोस्तों। ओप्पो आपको दे रहा है 2.4 पॉइंट का ऑक्टा कोर प्रोसेसर और मीडियाटेक डायमेंसिटी 6300 का चिपसेट, जो कि नॉर्मली ग्यारह बारह हजार रुपए के रेंज के स्मार्टफोन में भी मिल जाता है। वहीं पर narzo 70 pro 2.6 गीगाहर्ट्ज के ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ आता है और मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 के चिपसेट के साथ दिया गया है दोस्तों। और चिपसेट मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 का मिलता है, तो इससे बेस्ट चिपसेट आपको इसमें मिल जाता है। हालांकि नार्जो ने भी हैरान कर देने वाला चिपसेट नहीं दिया है, दोनों बेस्ट है सिक्स एन एम के फैब्रिकेशन पर और ग्राफिक आपको माली जी फिफ्टी सेवन और माली जी सिक्सटी एट के मिलते हैं। रैम आप देख रहे होंगे दोनों स्मार्टफोन में एट जी बी मिलती है, four G B virtual RAM, Android fourteen के साथ आ रहे हैं दोनों स्मार्टफोन। दोनों में आपको एंड्रॉइड फोर्टीन फिफ्टीन का अपडेट भी मिलेगा, तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट भी मिलेगा। अब दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर एक छोटी सी नजर डालते हैं तो सोनी सेंसर वाला कैमरा मिल रहा है narzo 70 pro में, तो ऑब्वियसली आपको ज्यादा बेटर कलर जो है वो आपको narzo 70 pro के कैमरा से ही देखने को मिलेंगे। हालांकि ओप्पो भी पीछे नहीं है, काफी अच्छे कलर प्रोवाइड कर रहा है। तो जूमिंग पावर को देखते हैं तो 20x जूम सपोर्ट नार्जो में, ओनली 10x जूम सपोर्ट आपको ओप्पो में मिलेगा। तो ये देखिए दोनों स्मार्टफोन की फुल जूम क्वालिटी। तो ये जो 20x जूम करा है यहाँ पर narzo 70 pro ने, तो देख सकते हैं कलर फेड नहीं हो रहे और इमेज की क्वालिटी भी घट नहीं रही। बाकी दोनों स्मार्टफोन से अगर आप वीडियो शूट करते हो तो यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन से आप वीडियो शूट कर पाओगे फुल एच डी एच डी में, लेकिन फोर के का सपोर्ट तो आपको मिल रहा है narzo 70 pro में। सिक्सटी एफ पी एस का सपोर्ट मिलेगा टेन एटी पी में दोनों स्मार्टफोन में, और यहाँ फोर के में थर्टी एफ पी एस का ही सपोर्ट मिलेगा। इसके अलावा night street mode, pro mode दोनों स्मार्टफोन में मिल जाते हैं। और अदर फीचर्स में यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन में dual view video mode, slow motion, time lapse जैसे ऑप्शन दिए गए हैं। फ्रंट कैमरा देखते हैं दोनों स्मार्टफोन का, तो 8 megapixel versus 16 megapixel camera, तो ऑब्वियसली आपको narzo 70 pro का ही फ्रंट कैमरा पसंद आएगा जो 16 मेगापिक्सल का है। वहीं पर narzo 70 pro का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिखाते हैं आपको, तो जूम इन के साथ साथ जूम आउट भी हो जाता है 0.6x तक। तो देख सकते हैं कितना एरिया इसने और कैप्चर कर लिया नॉर्मल मोड और ये अल्ट्रा वाइड मोड है दोस्तों। तो देना चाहिए कंपनियों को, जब हम 10-12 हज़ार रुपये से ऊपर खर्च कर रहे हैं एक स्मार्टफोन पर, तो अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा तो मिलना ही चाहिए। तो फ्रेंड्स ये थे ओप्पो और नार्जो कंपनी के दो बेहतरीन स्मार्टफोन। दोनों ही स्मार्टफोन अपनी अपनी विशेष खूबियों के साथ आ रहे हैं, लेकिन फाइनली बात आती है हमें कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो यहाँ पर आप तो समझ ही गए होंगे दोस्तों, ये Oppo A3 Pro 5G जो है काफी ज्यादा ओवर प्राइस्ड है दोस्तों। इसे तेरह चौदह हजार रुपए की रेंज में होना चाहिए था, तब होता है ये खरीदने लायक दोस्तों। मेरे हिसाब से इतना महंगा स्मार्टफोन और इसमें आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल रही है, 45 वॉट का चार्जर अडेप्टर, इसमें हैरान होने की कोई बात नहीं है दोस्तों। आठ हजार रुपए में नार्जो एन थ्री में मिल जा रहा है ये 45 वोट का सुपर वूक चार्जर अडेप्टर। बाकी 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट तो मिल जाता है, इक्यावन सौ एम एच की बैटरी मिल जाती है। प्रोसेसर भी देखे तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता वाला डाला गया है दोस्तों। तो मेरे हिसाब से तो इसे कर दीजिए रिजेक्ट दोस्तों। चाहे आप ओप्पो के यूज़र क्यों ना हो दोस्तों, फिर भी इतना महंगा फ़ोन लेने की जरूरत नहीं है। और ये narzo 70 pro तो मैं बोल रहा हूँ आपके पास एक बहुत बढ़िया चांस है, पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये खर्च करिए दोस्तों और इसे परचेस कीजिए, सब कुछ बढ़िया मिल जाता है प्राइस के हिसाब से। बीस हज़ार रुपये का होता तो मैं नहीं कहता कि इसे परचेस कीजिए, लेकिन दोस्तों अगर आप बैंक ऑफर का यूज़ करते हो तो उससे भी सस्ता मिल सकता है आपको ये स्मार्टफोन। तो मेरी राय में narzo 70 pro बेस्ट है आपके लिए, बाकी अपनी अपनी पसंद होती है, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे एक नया स्मार्टफोन परचेज करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी।